आप देख रहे हैं YouTube channel ITI to CTI classes, मैं देवेंद्र सर। आज मैं आपके लिए लेके आया हूँ ट्रेड थ्योरी की क्लास और उसमें आज का हमारा टॉपिक है हैंड हेक्सा। ठीक है, हैंड हेक्सा जो है एक कटिंग टूल होता है। क्या होता है? हैंड हेक्सा एक कटिंग टूल होता है जिसके द्वारा हम सीट, पाइप या अन्य कोई भी जो धातु होती है उसे काटने के लिए प्रयोग करते हैं। हैंड हेक्सा के मुख्य दो भाग होते हैं, Hacksaw Frame और Hacksaw ब्लेड। आज मैं आपको करवाऊंगा कि Hacksaw ब्लेड क्या होता है और उसके जो प्रकार होते हैं, कितने प्रकार का होता है, उसका मटेरियल क्या होता है और उसके पार्ट्स। ठीक है, सबसे पहले आता है Hacksaw Frame. Hacksaw Frame अंग्रेजी के सी अक्षर की आकृति का होता है। कैसा होता है? अंग्रेजी के सी अक्षर की आकृति का होता है। और जो यह Hacksaw Frame होता है यह माइल्ड स्टील या कंड्यूट, कंड्यूट पाइप का बनाया जाता है। इसका माइल्ड स्टील या कंड्यूट पाइप का बनाया जाता है। और जो इसके मुख्य भाग होते हैं, जैसा कि ये मैंने यहाँ पे जो है Hacksaw Frame बना रखा है, जो इसके मुख्य भाग हैं, सबसे पहले आता है हैंडल। क्या होता है? हैंडल। ठीक है, फिर आता फ्रेम। फ्रेम क्या होता है? दोनों साइड से 90 डिग्री पर मुड़ा हुआ होता है। ठीक है, जिस ए, एक साइड हैंडल लगा हुआ होता है और दूसरी साइड होता है विंग नट। विंग नट जिससे हम जो कि ब्लेड को फिट करते हैं तो ब्लेड को टाइट करते हैं। ठीक है, और जिस साइड में विंग नट होता है इसी साइड होता है स्लाइडिंग स्क्रू जो कि स्लाइड करता है। ठीक है, और जिस साइड हैंडल होता है इस साइड होता है फिक्स्ड स्क्रू। क्या होता है? फिक्स्ड स्क्रू। और जो ब्लेड होता है, जो ब्लेड Hacksaw ब्लेड होता है, उसको हम पिन के द्वारा जो स्लाइडिंग स्क्रू है और फिक्स्ड स्क्रू है उसमें क्या करते हैं, फिट करते हैं। ठीक है, तो ये थे हमारे जो Hacksaw Frame के पार्ट्स। ठीक है, अब आकृति के अनुसार जो फ्रेम होता है तीन प्रकार के होते हैं। फ्रेम तीन प्रकार के होते हैं। उसमें सबसे पहले आता है सॉलिड Hacksaw Frame. क्या आता है? सॉलिड Hacksaw Frame. जो सॉलिड Hacksaw Frame होता है, सॉलिड Hacksaw Frame, जो सॉलिड Hacksaw Frame होता है वो सॉलिड का मतलब होता है कि जो Hacksaw Frame जिस साइज का बना हुआ है उसमें उसी साइज का ब्लेड फिट होगा। जिस साइज का, यानी कि 200 एम एम का यदि Hacksaw Frame है तो उसमें 200 एम एम का Hacksaw Frame ब्लेड फिट होगा, और यदि 300 एम एम का है तो उसमें 300 एम एम का ब्लेड फिट होगा। तो उसे क्या बोलेंगे? सॉलिड Hacksaw Frame. अब सॉलिड Hacksaw Frame भी जो हैंडल होता है उसके अनुसार दो प्रकार के होते हैं। एक होता है स्ट्रेट हैंडल सॉलिड फ्रेम। क्या होता है? स्ट्रेट हैंडल सॉलिड फ्रेम। अब स्ट्रेट हैंडल कैसा है? जिसका हैंडल बिल्कुल सीधा होता है, जैसे कि ये, ठीक है, ये क्या है? Straight handle solid Hacksaw Frame है। ठीक है, नंबर दो पे आता है pistol grip solid Frame. Pistol grip solid frame क्या होता है? जैसा कि आपने देखा होगा, जो बंदूक है उसको कैसे पकड़ते हैं, इस तरह से पकड़ते हैं, ठीक है। तो इसीलिए इसका नाम पिस्टल ग्रिप रखा गया है, ठीक है। तो ये होता है पिस्टल ग्रिप। नंबर दो पे आता है कि adjustable hexa frame. Adjustable hexa frame का मतलब होता है कि वो हेक्सा फ्रेम जिसमें को हम कम ज़्यादा कर सकते हैं। इसमें क्या होता है, हेक्सा फ्रेम के दो पार्ट होते हैं और जो कि पिन की सहायता से जुड़ा हुआ होता है, ठीक है। और इसमें जो है कि अलग-अलग साइज के हेक्सा ब्लेड यूज कर सकते हैं। इसमें 200 से 300 एम एम तक के जो हेक्सा ब्लेड हैं उसको यूज किया जा सकता है। कि इसमें यदि हमें 200 एम एम का ब्लेड है तो इसको क्या करेंगे, इसके साइज को कम कर देंगे, ठीक है। जो ये इसमें क्या होता है कि जैसे कि ये ऊपर क्या है, पिन लगी हुई है, इसको ये इस साइड से ये आगे का फ्रेम जो है इसके अंदर चला जाएगा और इसका साइज क्या हो जाएगा, कम हो जाएगा। और ये भी एडजस्टेबल हेक्सा फ्रेम भी जो है हैंडल के अनुसार तीन प्रकार का होता है। नंबर एक पे आता है स्ट्रेट हैंडल एडजस्टेबल फ्रेम। क्या आता है, स्ट्रेट हैंडल एडजस्टेबल फ्रेम, ठीक है। जिसका हैंडल सीधा होता है वो एडजस्टेबल स्ट्रेट हैंडल एडजस्टेबल होता है। नंबर दो पे आता है पिस्टल ग्रिप एडजस्टेबल फ्रेम, जिस जो कि पिस्टल का जो हैंडल होता है उसका पिस्टल ग्रिप की तरह, पिस्टल की तरह होता है, ठीक है। तो ये होता है पिस्टल ग्रिप एडजस्टेबल फ्रेम, ठीक है। नंबर तीन पे आता है tubular type adjustable. Tubular type का मतलब होता है कि ये ट्यूब का बना हुआ होता है और इस आकृति का होता है, ठीक है। और इसको भी हम कम ज़्यादा कर सकते हैं, ठीक है। नंबर तीन पे आता है कि डीप कटिंग, ये लिखा हुआ है यहाँ पे deep cutting hexa frame. Deep cutting hexa frame होता है जो यह अंग्रेजी के यू अक्षर की तरह होता है और सभी किसकी तरह होते हैं, सी की तरह होते हैं, क्योंकि उनकी जो गहराई होती है वो कम होती है, लेकिन इसकी गहराई ज़्यादा होती है, इसलिए इसको यू अक्षर की तरह होता है। और इसका प्रयोग ज़्यादा गहराई की जो जॉब होती है, जो धातु काटनी होती है ज़्यादा गहरी, उसको काटने के लिए इसका प्रयोग किया जाता है। तो ये था जो कि हमारा कंप्लीट हेक्सा फ्रेम। हेक्सा फ्रेम जो कि अंग्रेजी के सी अक्षर की तरह होता है, लेकिन डीप कटिंग यू की तरह होता है, ठीक है। और मटेरियल माइल्ड स्टील या कंडक्ट पाइप का बना होता है और हेक्सा फ्रेम के पार्ट, ठीक है, और फ्रेम के अनुसार यह तीन प्रकार का होता है, सॉलिड हेक्सा फ्रेम, एडजस्टेबल और डीप कटिंग, ठीक है। तो आशा करता हूं कि आपको टॉपिक पसंद आया होगा। यदि पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। धन्यवाद।